नमस्कार दोस्तों, asia cup 2023 का दूसरा मुकाबला का अचानक समय बदला, अब इतने बजे से होगा शुरू। तो क्या है खबर की पूरी जानकारी बताएंगे आगे इस वीडियो में। बांग्लादेश और श्रीलंका के बीच एशिया कप का दूसरा मुकाबला कितने बजे से होगा शुरू। लेकिन दोस्तों, आप भी चाहते हैं asia cup 2023 में भारत ट्रॉफी अपने नाम करे तो वीडियो को एक लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल का बटन दबाकर नोटिफिकेशन ऑल करना बिल्कुल न भूलिए। तो दोस्तों, asia cup 2023 की बिगुल बज चुकी है, जिसमें सभी टीम अपने अपने शक्ति का प्रदर्शन करने के लिए तैयार भी है। और एशिया कप का पहला मुकाबला पाकिस्तान और नेपाल के बीच खेला गया और एशिया कप की हाई वोल्टेज मुकाबला हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच 2 सितंबर को खेला जाना है, जिसका हर भारतीय फैंस को बेसब्री से इंतजार है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले एशिया कप की दो मुकाबले हो चुके होंगे और दूसरा मुकाबला के लिए बांग्लादेश और श्रीलंका टीम मैदान में आमने सामने होंगे। तो दोस्तों, आप सभी को पता ही होगा कि asia cup 2022 में श्रीलंका टीम ने पाकिस्तान को फाइनल में बुरी तरह से हराकर ट्रॉफी अपने नाम किया था और छठवीं बार एशिया कप की चैंपियन बनी थी। तो दोस्तों, श्रीलंका टीम डिफेंडिंग चैंपियन होने से पूरा कॉन्फिडेंस के साथ मैदान पर उतरेगी और 2023 में भी चैंपियन बनना चाहेगी। उधर बांग्लादेशी टीम एशिया कप में आज तक एक बार भी चैंपियन नहीं बनी है, तो इस बार 2023 में एशिया कप का चैंपियन के साथ खाता खोलना चाहेगी और asia cup 2023 का दूसरा मुकाबला इसी दोनों टीम के बीच होगी और यह मुकाबला 31 अगस्त को खेला जाना है और टॉस भारतीय समय अनुसार दो बजकर तीस मिनट में होगा और मैच का पहला गेंद 3 बजे फेंका जाएगा।